हेलो एवरिवन, वेलकम तो दी वेल्स माइनस, आज हम करेंगे कोटक निफ्टी 50 इंडेक्स फंड के एक डिटेल अनलिसिस, साथ हम ये भी देखेंगे कि इस फंड ने किस प्रकार के पर्फॉर्मेंस दिये हैं, और इस फंड के पॉट्फोलियो में कौन कौन से स्टॉक्स आ आते हैं, और वीडियो के लास्ट में हम ये भी अनलाइस करेंगे, क्या ये फंड अपने के टेकरी का बेस्ट फंड है या नहीं, तो चलिए ये सुरू करते हैं, तो सबसे पहले हमको ये समझना पड़ेगा, कि कोटक निफ्टी 50 इंडेक्स फंड होता गया दोस्तों, इसक इसका मतलब ये हो गया कि ये जो 50 इंडेक्स फंड है, वो इंडेक्स फंड है, इसके अलावा इंडेक्स और एटियप भी अबलेवल है, जो कि हमको मदद करते हैं, इस निफ्टी 50 इंडेक्स फंड के उपर इंडेक्स करने के लिए, तो कोटक निफ्टी 50 इंडेक्स फंड है, जो कि हमको निफ्टी 50 के इंडेक्स के उपर इंडेक्स करने में हल्प करता है, तो हमने ये समझ लिया कि निफ्टी 50 क्या होता है, जैसे कि आप जानते हैं, बह और उन्हीं stocks में invest करना होता है जो कि इस index का part हैं तो आगे हम अभी ये भी देखेंगे कि कौन कौन से stocks हैं जो कि इस index का part हैं किसी भी index fund का return है वो अपने index के बराबर ही होता है उससे जादा वो return नहीं देख सकता अब आप समझ चुके होंगे कि कोटक nifty 50 index fund किस प्रकार के stocks मे invest करता है और mutual fund की investment philosophy क्या है चलिए अब हम यह जान लेते हैं कि आप किस तरह से use कर सकते हैं nifty 50 के index fund को अपने investment journey के लिए सबसे पहला use तो यह हो गया जैसा कि आप जानते हैं कि nifty 50 इंडियन market को represent करता है तो अगर आप nifty 50 में invest करते हैं तो आप directly इंडिया में invest कर रहे हैं औ तो दूसरा use यह हो सकता है nifty 50 के index का माली जैसे कोवीट के समय market बहुत जादा down हो गया था suddenly और वहां से recovery भी बहुत तेज आई थी तो अगर आपको पता है कि आज माली जै nifty 50 5% to 10% down हो गया है तो आपको लगता है कि यहां से मुझे invest करना अच्छी और nifty 50 में बहुत जद बाय करके फिर sell नहीं करना चाते या फिर अपने लिए stocks नहीं पिक करना चाते तो आप nifty 50 index fund के उपर invest कर सकते हैं क्योंकि nifty 50 ने over the year consistent return दिये हैं अभी हम check out भी करेंगे किस प्रकार से nifty 50 ने consistent return दिये हैं तो nifty 50 index fund ऐसे लोगों के लिए stock market में ज्यादा stocks और mutual fund को research नहीं कर अब देख सकते हैं कि हर स्टॉक के सामने एक percentage लिखा हुआ है इस percentage का यह मतलब हुआ कि इस stocks का इतना वेटेज है उस index में दूसरे सब्दों में कहें तो माल लीजिए अगर यह mutual fund हाओ 100 रुपय की purchasing करता है stock market से तो उसमें से 10% हिस्ता होगा Reliance का उसी तरह से 8% हिस्ता होग HUL और Larson & Turbo तो यह थे top 10 stock जो की nifty 50 के index का part है इसके अलबा 40 और stocks है जो की nifty 50 के index का part है अगर आपको पूरे 40 stocks का नाम देखना है तो आपको वीडियो का link description में मिल जाएगा अपर आपको nifty 50 index की पूरे stocks का नाम मिल जाएगा sector wise तो आपको मैं अब यह बता जिता हूँ कि मैं से उनका ज्यादस ज्यादा 1 to 1.5% का weightage होगा और जिरो top 10 stock से उनका 50 to 56% का weightage है तो जो भी nifty 50 का moment होता है अप या डाउन उसमें ज्यादा तर यह top 10 stock की responsible होते हैं तो हमने यहाँ पे stocks के नाम देख लिए तो चलिए अब हम यह देख लेते हैं जो stocks से कौन कौन से sector से आते ह तो यहाँ पे हमने top 5 sector लिख लिए हैं जिससे की nifty 50 में stocks आते हैं तो पहला sector है financial जिससे की 11 companies आती है, automobile से 6 companies आती है, information technology से 5 companies आती है, healthcare sector से 5 companies आती है और FMCG सेक्टर से 5 companies आती है के लावा 8 और sector है जो कि nifty 50 के index का part है, उनके नाम आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे, किसी भी index fund को समझने के लिए हमको 2-3 terms को समझना पड़ेगा, उसी में जो पहला term आता है, वह expense ratio, expense ratio का यह मतलब हो गया है, कि particular mutual fund हम से कितने पैसे लेगा, इस mutual fund को manage करने के लिए, तो हमें ऐसा index fund देखना है जिए, जिसका expense ratio कम से कम हो, उसके बाद जो second time आता है, वह tracking error, tracking error का यह मतलब हो जाता है, तो index fund क्या करता है, किसी भी index को copy करने का काम करता है, तो जो index को copy करते हैं, कही बार क्या है, index और जो index fund के return है, उसमें जो difference आ जाता है, उसी को हम tracking error बोलते होता है, जो आपका index fund है, उसका जो AUM हो कम होता है, इस कारण से भी tracking error आ जाता है, क्योंकि mutual fund के पास इतने पैसे ही नहीं होते है, कि अच्छे तरह से copy कर सके, जो third time आता है, AUM का मतलब होता है, asset tender management, इसका यह मतलब होता है, कि particular mutual fund होता है, कितने ज्यादा पैसे लगाया जा चुके हैं, तो जितना ज्यादा AEM होगा, उतना ही tracking error कम होगा उस particular index fund का, अगर मैं आपको overall conclusion बता हूँ, तो index fund क्या करता है, किसी भी index fund को copy करता है, तो जितने भी 50-50 index fund हो सेम ही काम कर रहे है, इसलिए हम ऐसे 50-50 index fund को देखना है, जिसका expense ratio कम से कम हो, और उसका tracking error भी कम से कम हो, तो at the same time उसका जो AEM है, मतलब कि asset under management है, वो ज्यादा से ज्यादा हो, आप इन तीनो factor को compare कर लेते हैं, तो आप किसी भी प्रकार के index fund को यहाँ पे compare कर सकते हैं, चायो nifty index 50 हो, nifty 100 हो, nifty IT हो, या nifty bank हो, तीनो term से ही हम define कर सकते हैं, कि particular index fund का भी performance कैसा है, जिकि जो index fund क के manager होते हो, actively stock नहीं pick करते हैं, उनको simply copy करना होता है, उसलिए हम अपना खर्चा ज्यादा क्यों करें, हम better से better select करते हैं, और हम यहाँ पे देखते हैं, कि expense ratio और tracking error कम से कम हो, और AEM ज्यादा से ज्यादा हो, तो kotak nifty 50 index fund का जो expense ratio है, 0.18% का है, और tracking error 0.23% का है, तो जो overall expense प 50 index fund select करेंगे, तो has of now market में total 18 mutual fund available है, जो कि nifty 50 के उपर index fund provide करते हैं, पर यह सब mutual fund का काम क्या है, जो कि nifty की index को copy करना है, तो हमको ऐसे mutual fund को select करना होगा, जिसका expense ratio कम से कम हो, और उसका tracking error भी कम से कम हो, और साती साथ उसका AEM जादा हो, ताकि हमको liquidity मिल सके, जब हम अपने mutual fund को बेचना चाहें, तो यहाँ पर मैं एक बार और repeat कर देता हूँ, कि हमको किस तरह से index fund को select करना है, expense ratio हमको कम से कम देखना है, tracking error भी हमको कम से कम देखना है, और जो AUM है, वो सबसे ज़्यादा होना चाहिए, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, कि हमने total लिख लिख भी छोटा है, तो हम इसको reject करते हैं, इसके बाद हम यह देख लेते हैं, किस index fund का expense ratio सबसे कम है, तो expense ratio सबसे ज़्यादा कम है, नावी nifty 50 index fund का, जो की 0.06% है, और tracking error के मामले में, SBI और UTI का index fund है, और दोनों का tracking error है, वो 0.03 और 0.03% है, तो tracking error के मामले में, यह दोनों mutual fund अ कि आपको ऐसे mutual fund house को select करना है, जिसका fund size बहुत ज़्यादा हो, और साथी साथ उसका expense ratio tracking error भी कम हो, तो मैं आपको line से बता देता हूँ, अगर मुझे pick करना हो कि कौन सा best index fund है, nifty 50 के लिए, तो मैं क्या pick करूँगा, तो मैं सबसे पहले SBI और UTI में से कुछ भी select कर बढ़ यहाँ पे हमको SBI में जो overall expense कम लग रहा है, 0.02% का, तो इसलिए मैं पहले preference में SBI को रख लेता हूँ, और दूसरे preference में UTI को रख लेता हूँ, और जो तीसरा preference होगा, नावी nifty 50 index fund, दोस्तों अगर future में ऐसा होता है, कि नावी nifty 50 index fund का expense ratio सेम रहता है, और इसका tracking error घट जाता है, तो होगा क्या कि जो इसका total expense है, वो कम हो जाएगा, उस particular time में हमारे लिए नावी nifty 50 index fund सबसे अच्छा रहेगा, बढ़ अगर हम अभी की बात करें, तो आप UTI यह SBI किसी के साथ भी जा सकते हैं, तो पहले हमने 18 nifty 50 index fund में से 5 को select किया था, अब उसमें से हम जो नावी का expense ratio है, 0.20, 0.18 और 0.06% है, तो expense ratio के मामले में तो ठीक था कि कोटक का nifty 50 index fund, पर जब हम tracking error को देखते हैं, आप देख सकते हैं, UTA और SBI का tracking error है, 0.03% है, और इवन आप नावी का भी tracking error देखते हैं, तो 0.12% है, वही पर अगर आप कोटक को देखें, जो इसका tracking error है, तो 0.23% पर जाता है, तो overall expense के मामले में हमको कोटक में 0.41% का expense देना पड़ेगा, वही पर बाकी तीनों में आप देख सकते है, 0.23, 0.21 और 0.18% देना पड़ेगा, जो की सस्ता है as compared to कोटक nifty 50 index fund, उस ratio tracking error के मामले में, ये तीनों ब्यूचल फंड बैटर as compared to कोटक nifty index fund उतना ही better होता है, तो इस मामले में UTI और SBI better है as compared to कोटक nifty 50 index fund, आप इन तीनों में से किसी को भी consider कर सकते है, as compared to कोटक nifty 50 index fund, तो हमने कोटक nifty 50 index fund के बारे में पूरी जानकारी ले ली, और हमने ये भी देख लिया है, कौन सार best nifty 50 index fund रहेगा हमारी लिए, तो अब हम over the year किस प्रकार के return दिया है, तो एक साल में Nifty 50 index ने 20% के return दिया है, तीन साल में 15% के return दिया है, तो जो यहां पे return लिखे हैं विए CAGR term है, इसका मतलब यह हुआ कि अगर Nifty 50 index ने 5 साल में 14% के return दिया है, आप 14% के return को आप ऐसे समझ सकते हैं, यहां आपको 5 साल तक 14% के return मिलेगा तापके पैसे almost double हो जाएंगे निफ्टी 50 के historical return को देखे हमको यह पता चलता है कि निफ्टी 50 ने regular रूप से 14% का return दिया है इसका मतलब यही हुआ कि निफ्टी 50 ने हर 500 में आपका पैसा double किया है वीडियो के एंड में चली हम निफ्टी 50 के इंडेक्स के चार्ट को भी देख लेते हैं पसंड के return अच्छे लगते हैं तो आप निफ्टी 50 के index fund में invest कर सकते हैं इस वीडियो में हमने निफ्टी 50 index fund के बारे पूरी जानकारी ली इसके अलावा नसी ने बहुत सारे index बनाके रखे हैं जैसे कि nifty next 50 हो गया निफ्टी 100 में जानकारी इन में कौन से स्टॉक सात हैं इनके बारे में जानना है इंडेक्स related playlist कलिंगा आप को वीडियो के description मिल जाएगा वहां जाके इन वीडियो को देख सकते हैं तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्स्राइब कीजिए, अगर आपको कोई भी डाउट होगा तो कमेंट सेक्चन में पूछना ना भूलिए.